हेलो दोस्तों आप सभी का हमारे चैनल हिंदी सोठेंट चो पर स्वागत है फ्रेंट्स आज की सेशन में देखेंगे कोट लीगल मैटल डिक्टिशन को इस्टर्ट करेंगे 5 सेकेंड बाद डिक्टिशन नमबर 5 विद्वान विचारण न्यायले द्वारा मान्निये सर्वोच्य न्यायले के न्याय द्रश्टांत में अपिलार्थी के व्रुद न्याय द्रश्टांत का उचित रूप से संदर्व लेते हुए उभय पक्ष के मध बेवार पिर्किती का बिवाद होना पाया है उक्त आदेश बिदी सम्मत और चित्रपून तथ्यों के अनरूप पारित किया गया है जिसमें हस्तचेप किये जाने का कोई आधार दर्सित नहीं होता है अतहा विद्वान विचारन न्यायले का आदेश दनांक 21.15 की पुष्टी की जाती है तथा पुनरिक्षण करता की ओर से प्रस्तुत पुनरिक्षण याचका पिरमान के अभाव में नरस्त की जाती है अवियुक्त के व्रुद्ध धारा साथ एबं तेरा शैपटित धारा तेरा व्रस्टाचार नवारण अधिनियम 1998 के अंतरगत आरोप है कि उसने दनांक 30.12.2013 के पूर्व से नायव तैसिलदार नयायलाय में सहायक क्रेड तीन जोकी लोक सेवक का पद है पर पदस्त रहते हुए प्राथी वा अन्न के नाम से खरीदी गई किर्सी भूमी के नामांतरण कराने के एवज में अपने पदिय कर्तब के दोरान बैद पारी सिर्मिक से भिन अबैद पारी तोसन के रूप में तीन हजार रोपे की मांकी एबं दिनांक तीस एक दो हजार तेरा को प्राथी एबं अवियोगी से बैद पारी सिर्मिक से भिन अबैद पारी तोसन की रासी रोपे दो हजार प्राप्त किये तथा लोक सेवक के पद पर पदस्त रहते हुए बरश्ट या अबैद साधनों से अपने पद का दुरुपियोग करते हुए दनांक तीस एक दो हजार तेरा को अवियोगी से दो हजार रोपे सोयम के लिए बैद पारी सिर्मिक से भिन रासी प्राप्त कर आप्राधिक अवचार का अप्राध कारित किया आविदक की ओर से यह तर्क किया गया है की यह उसका प्रिथम नियमित जमानत आवेदन पत्र है इसके अतरिक्त अनकोई आवेदन मानिय सर्बोच नियायल है के समक्ष ना तो लंबित है और ना ही नराकरत किया गया है वह दनांक 4.1.2017 से नियायक निरोद में है वह निर्दोस है उसे प्रिकरण में मित्या आलिप्त किया गया है प्रिकरण के नराकरण में समय लगने की शंभावना है अवियुक्त शिप्पुरी जिले का इस्थाई नवासी है उसके भागने एवं फरार होने की कोई शंभावना नहीं है अवियुक्त अन्वेशन में पूण शयोग करेगा तथा अवियोजन साक्षियों को पिरभावित भी नहीं करेगा बह जमानत की सर्तों का पूरी तरह से पालन करेगा अवियुक्त ने अपने आवेदन के समर्थन में अपने भाई सुनिल सिंग का सपत पत्र प्रस्तुत किया किसी पिरकरण में यदि कोई साक्ष अपीलार्थी की ओर से पेश किया गया है और उस साक्ष पर किसी भी अवियोजन साक्षी के द्वारा कोई विरोध नहीं करता है तो ऐसी इस्टिती में निया अधीश उस मामले में गंभीरता से विचार बिमर्ज करेगा और तब अपने अंतिम नेने को अवीलखित करेगा स्टॉप फ्रेंट्स आपको यह डिक्टेशन कैसा लगा आप प्लीज कमेंट करके जरूर बताएं और जितने इसमें बैड बनाने में आपको कोई भी प्रॉलम जाती है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दी हुई है उसे ओपन करें सारे वर्ट्स आपको मिल जाएंगे और अपने दोस्तों में जानदा से जानदा डिक्टेशन को सेयर करें थैंक्यू सो मच फ्रेंट्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में